हेलो फ्रेंट्स वेल्कम टू मैं चैनल आज मैं आपको बहुत ही सिंपुल एन इजी हेस्टाइल बताऊंगी जो आप समर में से बहुत ही आसानी से घर पर भी इसे यूज़ कर सकते हैं तो चलिए शुरू करते हैं पर उससे पहले फ्रेंट्स आप मेरे चानल को सब्सक्राइ कर ले ताक कि मैं आप सब के लिए अच्छ अच्छे हेस्टाइल्स अपलोड कर सकूं आप मेरे वीडियो को फैमले फ्रेंट्स एंड लवन्स के साथ शेर भी जरूर करें ताकि इन सब को हेस्ट्राइल के बारे में मालूमात हो सके यह दुस्तों स्टार्ट करते हैं पहले तिक आस्माल सक्जन आ फ्रेंट कर दूर्ट हैं अंडे ब मेरे जिस ताह बनात है वसी तरह से रह जग एस थारह से एन ऍाण HA मूर स्टाइल कर दूठ मोले आप फल नेक्ट आइल स्टाह व्रें पारें उपयलत था से परना थे टुलिक टर उचीन लंटकर ग थामाल टो कर again flip the right one into the middle and again add the hairs of right side into the middle and flip the hairs of the left side into middle again add some hairs of left side into middle this way you can make the hair of the right side into the middle again and then make the hair hair to make the hairs so you can make the hair naturally so you can make the hair hair लुक तो बहुत ही अच्छा आता है आप इसे समर्स में इस हेर स्टायल को यूज़ कर सकते हैं तो फ्रेंड्स इसी तरह से आपको ब्रेड्स बनाना है सेक्षिंस स्मॉल सेक्षिंस हेर्स के एट करते जाना है अगर मेरे वीडियो आपको थोड़ी सी भी पसंद आती है तो लाइक का बिटन क्लिक करो अगर आप मेरे वीडियो पहली बार देख रहे हो दोस्तो तो मेरे चैनल को सबस्क्राइब कर ले ताकि मैं आप सोब के लिए अच्छे चेहर स्टायल्स और मेरा अनदर चैनल है कुकिंग का जिसका नाम है शाजिया खांस किचन आप उसको भी सबस्क्राइब कर ले मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एट कर दूँगी आप मेरे उस चैनल को भी सबस्क्राइब कर ले उसमें मैंने बहुत से इंडियन डिश्यस एड किये है जो गपर बहुत ही आसानी से बहुत ही जल्दी बन जाते है आप मेरे उस चैनल को भी सबस्क्राइब करें आपका सपोर्ट मेरे लिए बहुत ही इंपोर्टन है आप मुझे मोटिवेट करें कि मैं और भी अच्छे वीडियोस आप सब के लिए दाल सकों आप सब की हल्प कर सकों आप ने देखा दोस्तों कि ये हेरस्ट्राइल बनाना कितना असान है मैं यहाँ आपको एक-एक स्टेप इसली एक्स्प्लेइन कर रहे हूँ कि आपको किस तरह से बनाना है आप इसे देखिए और घर पर ट्राइ कीजिए और कॉमेंट में बताइए कि हेरस्ट्राइल आपको कैसी लगी सो लास्ट एंड तक आपको इसी तरह से ब्रेट करना है और लास्ट लिए आपको इसमें हेर बैंड अटाच कर लेना है अगर आप हेर बैंड नहीं दिखाना चाते है तो आप थोड़े से हेर्स लेकर उस पर फ्लिप आट कर सकते है सो ये थी मेरी आज की वीडियो पसन आए तो लाइक का बिटन क्लिक करे और मैं चैनल को सब्सक्राइब करे चलती हूँ मैं नेक्स वीडियो में मिलती हूँ अभी के लिए बाबाई दोस्तो